नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं आपके लिए लेकर आया हूं दैनिक राशिफल 29, 30 और 31 अगस्त के लिए। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपका दिन कैसा रहेगा। अब लेते हैं हमारी 10वीं राशि मकर राशि। आपके लिए जो पहला कार्ड अपीयर हुआ है वो है the death. दूसरा कार्ड जो अपीयर हुआ है वो है 9 ऑफ the pentacles और जो तीसरा कार्ड अपीयर हुआ है यह है 8 ऑफ the wands. मकर राशि, आपका जो 29 अगस्त का दिन है, ये दिन एक ऐसे परिवर्तन का दिन हो सकता है जो आपके जीवन के किसी एक चैप्टर को क्लोज कर दे, आपके जीवन के किसी ऐसे अध्याय को जिसे आपके जीवन में नहीं होना चाहिए, उस अध्याय को 29 तारीख का जो दिन है यह बंद कर सकता है। एक समस्या आपको होगी, आपका वो जो जीवन का चैप्टर क्लोज होगा, उस क्लोजिंग का जो दर्द है वो आपको बहुत होगा, क्योंकि आप समझ नहीं पाएंगे कि कोई चीज आपके जीवन से अचानक अगर हट रही है, रिमूव हो रही है, तो वो आपके लिए बेनिफिशियल कैसे है। तो वो आपको फ्यूचर में पता चलेगा कि कैसे बेनिफिशियल है। एक चीज का और ध्यान रखिएगा कि 29 तारीख को अगर आप अपने आप को बहुत ज्यादा स्वार्थी बनाकर रखें तो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। एक चीज का और आपको विशेष ध्यान रखना होगा कि इस स्वार्थपने में किसी का इंटेंशनली चाहते हुए जानबूझ करके नुकसान मत करिएगा। अनचाहे में नुकसान हो जाए तो वो अलग बात है। 30 अगस्त का जो दिन है आपका, ये धन, वैभव और संपदा से भरा रहेगा। इस दिन आप अपने परिवार पर खर्च कर सकते हैं, इस दिन आप अपने पर्सनल चीजों पर भी खर्च कर सकते हैं। 30 अगस्त के दिन आपको धन की प्राप्ति होगी, कहीं से धन मिल भी सकता है, कोई रुका हुआ धन आपके पास वापिस आ सकता है। 30 अगस्त को धन से जुड़ी समस्याओं का समाधान हो सकता है, आपको नए रास्ते भी दिख सकते हैं। 30 अगस्त को व्यापार में वृद्धि के बहुत बढ़िया चांसेस हैं। अगर आप किसी व्यक्ति के साथ अपने संबंधों को अच्छा करना चाहते थे तो उसके लिए प्रयास करने का दिन 30 अगस्त का है। प्रयास करेंगे, सफलता मिलेगी। 31 अगस्त का जो दिन है, इस दिन आपकी सामाजिक स्वीकार्यता और सामाजिक प्रतिष्ठा दोनों में इजाफा होगा। न सिर्फ इजाफा होगा बल्कि अगर आप व्यापार क्षेत्र में हैं तो व्यापार में वृद्धि होगी, अगर जॉब वगैरह में है तो आपका ऑफिस में सम्मान बढ़ेगा। एक चीज का ध्यान रखिएगा कि जब आपका सम्मान बढ़े या आपकी स्वीकार्यता बढ़े तो लोगों को सिर्फ thanks कहिएगा अगर वे आपसे कुछ पूछते हैं या बात करते हैं इस विषय में। तब खामखा घमंड में आकर अहंकारी बनकर के या अपने दंभ को दिखाने की कोशिश मत करिएगा, वो आपके लिए बैकफायर कर सकती है। ओवरऑल ये जो 3 दिन आपके हैं, इनमें से 2 दिन 30 और 31 अगस्त बढ़िया रहेंगे। 29 अगस्त थोड़ा सा बुरा हो सकता है। बुरा इस सेंस में होगा कि आपको बुरा लगेगा, हालांकि बुरा तो नहीं है, बट आपको खुद बुरा लगेगा। 29 अगस्त को अपने प्रेमी या प्रेमिका से बिल्कुल मत मिलिएगा। आपको कोई व्यक्ति अगर कुछ समझाता है, ज्ञान देता है, तो उस पर ज्यादा रिएक्ट मत करिएगा, अवॉइड कर दीजिएगा। तो दोस्तों, ये था राशिफल 29, 30 और 31 अगस्त के लिए। मेरा प्रोग्राम आपको कैसा लगा मुझे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप कुछ इसमें नया चाहते हैं या आपके कोई सुझाव हैं तो उनका भी मैं बहुत स्वागत करता हूं। वीडियो को अगर आप लाइक करें और अपने मित्रों या परिवार के साथ शेयर करें तो बहुत आभार। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।